हेलो फ्रेंड तो welcome back to my channel cooking with Kajal. तो आज मैं अपने इस चैनल पे रसमलाई की एकदम टेस्टी और बहुत ही आसान तरीक़ों से बनने वाली ये रेसिपी लेके आई हूँ। तो ये रसमलाई देखने में इतनी टेस्टी लग रही है, इसे बनाना भी उतना ही सिंपल है। तो आज मैं दूध और चीनी से बस दो चीज़ों से आज सिंपल सा एकदम हलवाई स्टाइल में रसमलाई की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। घर पे वो भी बहुत ही आसान है बनाना, जिसको कि सभी लोग बना सकते हैं। तो चलिए इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। और आज की वीडियो ज़रा सा भी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो की ओर। तो रसमलाई बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैं पैकेट का दूध का यूज कर रही हूँ। इससे दूध बहुत ही इसमें मतलब ठीक होता है तो अच्छा सा रसमलाई बनेगा। तो दूध में पहले एक उबाल आ जाए तो उसको विनेगर से यहाँ दूध को फाड़ लेते हैं, यानी पनीर उसका निकाल लेते हैं। उसके बाद से इसको अच्छे से पानी से, दो पानी से छान लेना है ताकि इसमें जो खट्टापन है वो निकल जाए। और यहाँ मैं नींबू से छानते, सॉरी यहाँ नींबू से अगर आप पनीर फाड़ते तो वो अच्छा से नहीं फट नहीं फटता है। और पनीर जब आप विनेगर से दूध फाड़ते हैं तो बहुत ही अच्छा सा एक पनीर इसमें देखिए कितना अच्छा सा आधा के जी दूध का ये पनीर एकदम रेडी हुआ है। उसको दो से दो पानी से ऐसे धो दीजिए, बड़े वाले जाली पे ऐसे रख के सारा पनीर इसका पानी का निथर जाएगा पनीर का। उसके बाद से एक कपड़ा में ऐसे बांध के यहाँ फ्रेश कोई भी रुमाल या कुछ भी आपके पास फ्रेश कपड़ा हो पतला वाला तो वो ले लीजिए और इसको अच्छे से बांध के पानी निथार के और इसको इस तरह से टांग देते हैं ताकि इसमें जो भी पानी वो धीरे धीरे निकल जाए। ये जितना ही ज़्यादा ड्राई रहेगा तो पनीर हमारी बहुत ही अच्छा सा रसमलाई बन के रेडी होगा। तो ये देखिए इस तरह से जैसे मैं यहाँ कर रही हूँ इस तरह से घुमा के इसको अब सारा पानी इसका निचोड़ लेते हैं। अब इसको थोड़ी देर के लिए रख देते हैं साइड में कहीं भी अच्छे से। उसके बाद से हम चलते हैं अगला स्टेप पे। तो पनीर वहाँ मेरा रेडी हो चुका है। तो अगला यहाँ मैं ये कर रही हूँ कि एक कढ़ाई चढ़ाते हैं, कोई भी बड़ा सा आप एक बर्तन लीजिए और बाकी यहाँ एक के जी दूध है तो यहाँ भी मैं ये पैकेट वाला ही दूध का यूज कर रही हूँ। उसको यहाँ जब कढ़ाई गर्म हो जाए तब सिर्फ यहाँ दूध को डालते हैं डायरेक्ट बर्तन में और उसको गाढ़ा होने तक खौलने देते हैं। तो ये देखिए यहाँ मैं वीडियो को ज़रा सा फास्ट मोड पे कर दी थी क्योंकि इसको लगभग गाढ़ा होने में मेरा 20 से 25 मिनट का ये टाइम लगा लगा था। तो ये देखिए यहाँ मतलब दूध जैसे ही मैं चढ़ाई तो वहाँ 10 मिनट के बाद इस स्टेप पे आ गया था, इतना थिक हो गया था। देखिए आप कढ़ाई में देख सकते हैं दूध मेरा कहाँ तक था और कितना ये एकदम आधा हो चुका है। तो जब ये इतना हो जाए तो इसमें डालते हैं थोड़ा सा फूड कलर। तो मैं येलो वाले थोड़ा सा फूड कलर यूज कर रही हूँ क्योंकि हलवाई स्टाइल में आज बनाने वाली हूँ। तो एकदम आज का जो रसमलाई है वो एकदम मार्केट जैसा बनेगा। आप लोग देखिएगा, आज वीडियो को पूरा कंटिन्यू कीजिएगा। तो ज़रा सा यहाँ डालना है एक चुटकी येलो रंग का फूड कलर। उसके बाद से देखिए दूध का एकदम कलर काफ़ी चेंज हो गया, एकदम मार्केट जैसी दिखेगी। अब इसको खौलते मतलब जितना ही इसमें उबाल आएगा ये दूध अपने आप ठीक हो जाएगी। बीच बीच में इसको चलाते रहना है। इसको लगभग यहाँ गाढ़ा करते वक्त यहाँ मेरा 20 से 25 मिनट का टाइम गया था। ये लगभग 15 से 20 मिनट हो गया। ये देखिए एकदम आधा हो चुका है। इसको अभी थोड़ा सा 10 मिनट हम और इसमें उबाल लाते हैं। तो यहाँ डालते हैं थोड़ा सा इलायची पाउडर इसका फ्लेवर के लिए। फ्लेवर बहुत ही अच्छा सा इसमें आ जाती है। ये देखिए फाइनली एकदम हमारा आधा हो चुका है। आप देख सकते हैं कढ़ाई में एकदम साइड साइड इसको जितना भी इसमें मलाई है सबको इस तरह से छुड़ाते जाते हैं। ये दूध में एकदम बहुत ही थिकनेस का काम करेगा। उसके बाद से यहाँ डालते हैं ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ मैं काजू, पिस्ता इसको एकदम बारीक कट करके डाल देते हैं। मार्केट में देखेंगे ना रसमलाई का जो ये रस होता है दूध वाला, उसमें ये ड्राई फ्रूट्स डाले रहते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए हमारा जब तक वो गैस का फ्लेम कम करके उसको हम पाँच मिनट के लिए और होगा तब तक हम इधर देखते हैं अपना पनीर। तो इधर हमारा पनीर देखिए एकदम कितना ड्राई हो चुका है, मैं निकाल रही हूँ। और यहाँ वीडियो को मैं ज़रा सा फास्ट मोड में लगा देती और उसके बाद से यहाँ हाथ से ऐसे हाथ की जो तलहटी होती है ना, उससे इस तरह से आप यहाँ वीडियो में देख सकते हैं, साफ क्लियर दिख रही है। इस तरह से इसको मसल देते हैं सारे पनीर को, ताकि इसमें जितना भी गांठ रहता है एकदम सॉफ्टनेस आ जाए पनीर में। एकदम हमारा एक डो इसको बनाना है पनीर का, जैसे आटा का एकदम सॉफ्ट डो रहता है उस तरह से ये बंध जाएगा। फिर इसका एक गोला गोला बना लेते हैं और जब तक ये फाइनल नहीं हुआ, मतलब आप जब भी गोला बनाए तो ये देखिए कि उसमें चिकनाहट आना चाहिए, वो फटना नहीं चाहिए। अगर वो फटेगा तो आप और कर लीजिए और नहीं फटता है तो आपका परफेक्ट है। ऐसे मैं यहाँ टाइम बता दूँ तो इसको करते समय भी मुझे लगभग पंद्रह से बीस मिनट इसको लग गया था। ये देखिए इस तरह से एकदम डो हो गया। बीस मिनट कम से कम यहाँ मैं इसको पनीर को हाथ के तलहटी से मसलिए, एकदम ये सॉफ्ट ऐसा डो बन जाएगा। देखिए एकदम ऑयल निकल चुका है, एकदम सॉफ्ट हो गया। अब इस तरह से आप इसको गोला गोला बांध लीजिए। तो ये देखिए मैं इसको छोटा छोटा लोई का लेके इसको गोला गोला आपको बांध के यहाँ दिखा रहा है। इस तरह से एकदम गोला गोला इसको बना लीजिए हाथ की सहायता से। तो सारे पनीर के इस तरह से गोला गोला बना लिए। ये देखिए ये है परफेक्ट एकदम इसका चिकनाहट देखिए मैं पास से दिखाती हूँ। तो सारा हमारा पनीर का जो बॉल्स है वो बना के मैं यहाँ रेडी कर चुकी हूँ। तो उसके बाद से हम चलते हैं गैस की ओर। तो एक बड़ा बर्तन चढ़ाइए और उसमें चीनी लीजिए। तो अगर आप ये जिस भी कटोरी से अगर आप चीनी लेते हैं उसी कटोरी से फिर आपको पानी भी लेना है। तो मैं यहाँ दो कटोरी चीनी और दो कटोरी पानी का यूज कर रही हूँ। जब तक हमारा वो उबल रहा है तब तक हम सारे बॉल्स इधर बना के रेडी कर लिए पनीर का। तो ये देखिए फाइनली यहाँ मेरा सारा बॉल्स बन के एकदम रेडी हो गया है। अब यहाँ उबल रहा है हमारा चाशनी। तो हम इसमें सारे पनीर के बॉल्स को एक एक करके डाल देते हैं।
और यहाँ गैस का फ्लेम एकदम हाई रखना है रखना है। यहाँ गैस का फ्लेम कम नहीं रखना है फ्रेंड्स, गैस गैस का फ्लेम यहाँ तेज़ रखना है और इसको बीच बीच में चलाते रहना है। तो सारे बॉल्स को यहाँ डाल के मैं इसको कवर करके रख देती हूँ करीब पाँच मिनट के लिए। तो मैं पाँच मिनट के बाद आपको दिखाती हूँ इसका पनीर का। तो वाह, ये देखिए, ये है परफेक्ट एकदम हमारे पनीर का जो बॉल से देखिए कितना अंतर हो गया, एकदम फूले फूले एकदम मतलब डबल साइज़ में हो गया है सारे पनीर के बॉल्स। आप एकदम यहाँ मैं आपको रियल ये वीडियो दिखा रही हूँ। तो ये देखिए है ना एकदम बहुत ही अच्छा। तो ये फिर भी अभी नहीं हुआ है, इसको अभी और भी टाइम है। ये करीब पाँच मिनट में ऐसा हुआ है, इसको करीब यहाँ पंद्रह से बीस मिनट इसको उबालना है। जबकि एकदम मतलब ये चाशनी जितना भी आपको दिख रहा है ये अपने आप एकदम आधा से भी आधा हो जाएगा, तब तक इसको उबालना है। तो हम इसको कवर करके फिर से छोड़ देते हैं। तो फिर हम यहाँ पाँच से सात मिनट के बाद फिर से हटाएँगे और इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे थोड़ा थोड़ा हल्के हाथों से। तो ये देखिए ये और भी ज़्यादा डबल साइज़ में हो गया। ये जितना ज़्यादा इसमें उबलेगा वो मतलब इसका जो चाशनी को ऑब्जर्व करते जाएगा पनीर, तो ये एकदम डबल साइज़ होते जाएँगे। तो ये देखिए कितना डबल साइज़ हो गया है और इसका जो चाशनी है वो भी एकदम आधा हो चुका है। तो ये अभी और होगा। तो इसको मैं अभी इसको पकाते हुए मुझे पूरा अभी दस मिनट हो गया है, तो अभी ये दस मिनट और इसी तरह से खोलते रहेगा, ठीक है। तो आप बीच में गैस का फ्लेम कम या हाई आप कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं यहाँ इसको दिखाती हूँ, ये दस से बारह मिनट हो गया। तो मैं इसको एक चेक करके दिखाती हूँ कि पनीर कितना हुआ है और कितना नहीं। तो ये गर्म था बहुत ज़्यादा, तो मैं दिखाती हूँ गाइस बहुत ज़्यादा ये गर्म था। तो आप एक कटोरी में पानी लीजिए भर के और उसमें ये पनीर को डाल के और इसको दबा के देखिए तो इसमें कितना ज़्यादा सॉफ्टनेस आई है। वाह, एकदम परफेक्ट। आप देख सकते हैं मैं इसको ऐसे दबाई तो एकदम ये स्पंजी की तरह हो गया। ये परफेक्ट है। इसमें थोड़ा सा और इसमें उबाल आएगा तो ये बहुत ही अच्छा सा पका है हमारा पनीर। ये देखिए पनीर में मतलब सॉरी पानी में जाते हैं ये अपने साइज़ में आने लगा। तो ये है परफेक्ट तरीका। ये देखिए आप देख सकते हैं मैं इसको डायरेक्ट आपको दिखा रही हूँ। तो ये भी थोड़ा और होगा ना तो पूरा सा एकदम, तो ये दस मिनट के लिए मैं यहाँ और उबाल लिए। आप उसी तरह से पानी में उसको रख के देखिए, जैसे मतलब आप दबाएँगे और उसको पानी में रखेंगे तो वो अपने साइज़ में आ जाएगा। तो ये है परफेक्ट तरीका कि हमारा पनीर बहुत ही अच्छा और स्पंजी बना है। तो उसको पका कम से कम पंद्रह से बीस मिनट यहाँ मैं खौला चुकी हूँ, बीस से पच्चीस मिनट भी हो सकता है फ्रेंड्स। उसके बाद से चलिए यहाँ हमारा पूरा रेडी हो गया। उसके बाद से जो हमारा ये दूध जो हम गाढ़ा किए थे उस साइड में, उसमें हम सारे पनीर को डाल देते हैं, बॉल्स को, रसमलाई को। ये हुआ ना रसमलाई को यहाँ चलिए अब हम डायरेक्ट रस में डाल देते हैं, यानी दूध वाले रस में।
तो ये हो गया। अब सबको डाल के अब इसको हम आधा से एक घंटा आप नॉर्मल टेम्परेचर भी रख सकते हैं रूम पे या फिर आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब दोनों में जहाँ भी सुविधा हो, ये सेट होने का थोड़ा सा टाइम लगे। जो हमारे ये बॉल्स डाले हैं पनीर को, वो थोड़ा सा ऑब्जर्व कर ले दूध को। तो ये देखिए अभी के वीडियो और मैं इसको आपको एक घंटे के बाद की वीडियो दिखाऊँगी, बहुत ज़्यादा दोनों में अंतर रहेगा। तो फिर मिलते हैं एक घंटा के बाद फ्रेंड्स। तो ये देखिए है ना, बहुत ही ज़्यादा अंतर है। आप लोग खुद देखिए, मतलब इतना थिकनेस हो गया है इसका, ऊपर ऊपर का परत देखिए पूरा मलाई से एकदम कवर हो चुका है। तो आप इसको अच्छे से चला दीजिए सबको। यहाँ मैं फ्रिज में सेट होने के लिए रख दी थी एक घंटा के लिए। ये कितना अच्छा सा एकदम सेट हुआ है, एकदम मार्केट जैसी हमारी ये रसमलाई, ये ड्राई फ्रूट्स, वाह एकदम मुँह में पानी आ रहा है ना ये रसमलाई देख के। तो बहुत ही आसान तरीकों से ये घर पे रसमलाई बन के रेडी हो जाता है। ये देखिए इसको बनाने में करीब मुझे एक घंटा टाइम लगा। तो ये अच्छा से एकदम बन के रेडी हो गया। तो चलिए इसको मैं यहाँ एक कांच के बॉल्स में निकाल के दिखाती हूँ, बहुत ही अच्छा सा लगेगा एकदम। ये देखिए सारे रसमलाई बन के एकदम रेडी हो गया। और जितना देखने में अच्छा लग रहा है उतना खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, एकदम बाज़ार से कम नहीं है। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, एक बार में ही परफेक्ट ये रसमलाई बन के रेडी होगी। हंड्रेड परसेंट एकदम स्पंजी ये रसमलाई है। तो है ना एकदम आसान तरीका घर पे रसमलाई बनाने का, वो भी कम सामानों से, दूध और चीनी से। देखिए कितना अच्छा से रसमलाई बन के रेडी हुआ है एकदम हलवाई स्टाइल में, और टेस्ट भी एकदम मार्केट जैसी है। तो उम्मीद है कि आप लोगों को आज का ये वीडियो बहुत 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 ज़्यादा पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए बेल आइकन घंटी को भी दबा दीजिएगा। तो फिर से मिलती हूँ मैं काजल एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। बाय।